हेलो जी है तो अब हम आप लों को अपनी शॉपिंग दिखाते हैं यहां रूम में लाइट्स इतनी अच्छी नहीं है मैं उपर आया थी वीडियो बनाने के लिए मैंने सुचा जो मैंने अभी शॉपिंग किया आप लोग के साथ साथ ही पिर काम बहुत बढ़ जाता है और इन्होंने मुझे बहुत तंग किया हुए हेलो गाइस हेलो गाइस करें बाहर का मौसम देखें फुल जॉबर में मैंने थोड़े कटन्स पिछे किया ताके थोड़ी लाइट अच्छी आए और हमारी वीडियो बन पाए तो आप लोग को मैं दिखा देती हूं हम लोग ने क्या शॉपिंग यह बहुत बेसिक से चीज़े ली थी क्योंकि हम लोग ज्यादा स्टफ यहां लेके नहीं आया थ तो यह वाले शूज लिए है ममा ने और यह बहुत सॉफ्ट नेट वाले शर्ट कहरी हूं शूज है और इनकी प्राइस है और इनकी प्राइस है 14.90 यन तो अगर आप दोको ने मुझे यह भी कमेंट आया था कि आपने जोबी चीज लेनी है उसको कनवर्ट करके हम पाकिस् इस तरह के मैंने भी लिए है बट माइन आर ग्रे वाले लिए यह सॉफ्ट बहुत इस लिए लिए यह प्राइस सेम है और यह यहां के जो मतलब एक रिजनेबल स्टोर है यह उसकी चीज़े है जी यह भाबी ने लिया है यह बी मैं आपको लिखाती हूं इस श्रग इस सीज़े है यहां पर इस बैग क्योंकि मुझे इसका कलर बहुत अलगा था प्लास यह बहुत लाइट वेट है इस है 2700 यहां फॉर ताउजन के करीब यह पाकिसानी लिए मैं साथ-स इस लिए मैंशन कर रही हूं कि मुझे आप लोगों ने पूछा का उसके यहां प्राइस यह बहुत ही प्यारा से स्टाफ है ट्राउजर काना और इसकी प्राइस है 990 यह जो के बनते हैं पाकिस्तानी लुपीज में अप्रॉक्सिमेटली 2000 तक ठीक है इसके बाद और एक मैंने यह शर्ट ली थी और इसकी प्राइस में आपको दिखा देती हूं किदर गई यह दे पाकिस्तानी लुपीज में इसको आपने डबल दा प्राइस कर देना ठीक है यह चर्ट ही जो कोई ट्राउजर के साथ प्यार की थी क्यूंकि मुझे यह दोनों कलर्स बहुत अदा पसंद है तो इसके इलावा अभी मैंने वीडियो बिनाते बिनाते देखा मामा के यह शु दिखाती हूं तो एक मिनट यह देखें यह बड़ी प्यारी सी फ्रॉग बनी हुए थी और यह है मामा के नाइट सूट्स अच्छा मैं उनकी प्राइस दिखाना भूल गई हूं तो एक मिनट मैं दिखा देती हूं ब्लैक ट्राउजर की आप लोग देख लिए जैसे कि मैं एक चीज को कनवर्ड करने बैठीना विडियो भी बन जानी है और आप लोगों मज़ा भी नहीं आएगा और यह ट्राउजर की प्राइस ठीक है यह मामा के नाइट सूट्स हैं एक यह वाला ममा ने लिया है बस इनके नज़ातर इसी टाइप के लगे होते हैं वाले फ्लॉ यह प्रेंट का फरक है तो यह एक नहीं मोझे दे दे तो ममा ने का चलो तुम ले लो तो मैं अभी शावर लेने लगी थी तो मैं आपको जैसे बोला कि यहां सिर्फ मैं जरूरत की चीज़े लेके आई थी इसलिए घर के कप्ड़ लाने की इतनी खास मुझे जरूरत नहीं तंदूरी और तिका मसाला दोनों एक एक टी स्पून मैं इसके अड़ किये थे और बस मैं तो रफ सा आइडिया लगाती हूं सब मसालों का लेकिन आप लोगों को जब बताना होता है पिर मुझे कुछ समझ नहीं आती है मैं बहुत सी बैने जो कहती है कि आप मेयर्स के सहा आप लोगो तेसी तरीके से डालने के विशिश करते हैं तो यहां मैं आपको रिमाइंड करा देती हूं जल्दी जल्दी से आप लोग पहले वीडियो को लाइक कर दें उसके बाद पूरी वीडियो देखते रहीए का राम से क्योंकि फिर आप लोग भूल जाते हैं और आप लोगों को बताया ही था तो यहां काम करते करते हैं चालक मुझे भावी ने सिर्फ्राइस दे दिया मैं क्योंकि जो अपने ट्राइपोर्ट साथ बढ़ा ले नहीं ला पाई थी क्योंकि उसको गहरी करना मुश्किल था तो यहां भावी ने अल्रेडी वगवा कर रख तो यहां करना होता है साथ वीडियो बनानी होती ना तो यहां ट्राइपोर्ट है तो मैं यह दूसरा लेकाई थी इसके ओपर बार बार गिर जाता था क्योंकि खुद नाजुक्स है बिचारा उसकी मुंडी जोना वह इल जाती थी तो अब वापिस मैंने फोन को जोना अच गर साथ इसके साथ डाले और तो जबेज थी तो झाले सफड़ी देखे संवाले तो यहां को आते जोन आजी खाईजाती हम जाता ग् remotely खाया हो is ken kındar बात। एकड़ लोड़ी है ना तो थोड़ा सहथे से लहुड़ जाग जाता है घ्रेरी जाग जाग देगी तो यहां पर मैं अच किंदर स्वासिक्वार ध्रून है सोटु की टिली सुस चिली सुस और वेनिंगर क्यों अगर नहीं है आप लोगोंके पास तो आप लोगंगे लेमन ज कोई भी बार्बिक्यू वाली चीज है ना मतलब चिकन वाली तो वह बहुत बहुत मज़गी बन जाती है अब बाकी इन सब चीज़ों को रखते हैं अपनी जगों पर और कल मैंने जहां पर व्लॉग एंड किया था आज मैंने वही से स्टार्ट किया है इसलिए आप लोग कहत पर शल्जम गोश्त बनाने थे तो कल मैंने यहां पर व्लॉग खत्म किया था कि मामा शल्जम कर रही थी और भापी जो है वह मतन धो रही थी तो बस वह उन्होंने मतन चड़ा दिया हूआ और बस उसको बना लेंगी साथ साथ और मैंने सोच्छा चलदी से में फिर इस्ता धिर जून दिन तो फुल पीक पर उता हैं तो जो रही है आमी ठीक हो मैं पर बहुत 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 बैटर है तो अब हमस्ता होते हैं तो आप आदर जरे में काफंकर का टाइम पड़ा हुआ है और अब जैसे जैसे रोजे कम होते जा रहे है ना तो वो एक दम से मतलब फील आती जब जैसे रमजान के स्टार्ट में एक इनसान को खुशी फील हो रही होती है ना घो रह के अचे अची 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 अचे अची अची अचा अचाब और यह फी आपश ही जाता है … और यह पी बाड़ा रोज़ी करना यह चींदाग यह करना है आक अचिछा आफ यूड़ा ह창 अचा शेपां को का स्कूरा और ऊधिया थोड़ा से अधिया बेसन एक और अधिया और फिर फ्रेश वह डाल दिया थीका मसाला आड़ा दिया तो तो ताकि इसकी कोटिंग में भी आज़ आज़े अब हम इसको ओई में बस फ्राय कर लेंगे और यह रेड़ी हो जाएंगे इसी तरह अगर आप लोग इसक जैसे पिर मैंने अभी फ्रिज में देखा भी है तो वह कोई चॉकलेट सोस पड़ी हुई थी वह हनी नहीं था तो इसलिए फिर मैंने वहाल आइडिया स्क्रिप कर दिया आज हम इसको ऐसे सिंपल ही खाएंगे और यह इतना फ़नी हो रहा था ना भावी के सालन में उनसे गल फ्रूट चार्ट थी यह मैंने बनाये थे चिकन पॉप कॉंस बनाये थे उसके बाद भावी ने डिरेक्ट साथ में खाना भी रख दिया था ताकि खाना ही खा लें क्योंकि आजकर हम आने यहां पर सद्धा तर यही सीन चल रहा सब कोई बिमार तो यह बिर्यानी भी पर रात के ताइम मुझे बूक लगी तो मैं सचा चला फूट कुछ खा लेती हूँ क्योंकि कुछ और खाने का दिल नहीं कर रहा था और स्ट्रॉबरी यहां पर बहुत मिठी है यार मुझे तो इतनी जाता पसंद आगी मैं स्ट्रॉबरी पसंद जरूर है लेकिन बहुत पर खाई नहीं जाती हैं अजीब हो ना अच्या आप बढ़ के अंदर जो खटी चीज़े बाप खाते हो ना तो साइड वे गुद गुदी होती है ना चीक्स के अंदर उस वश्वेसे मुझे खटा निका जाता है मैं इमली भी खाती हो ना तो मैं खास और पर जब कुछ ख खराब हो गया जिसकी वज़ासे वो भी बिमार हो गया तो बस यहां पर यही कुछ चल रहा है पिर सहरी में सुबह भापी ने रोटी या बनाई और रोटी बनाने के बाद पिर हमने सालन्मगर गरम किया जो रात को बनाया था तो सिम्पल हम लोग सहरी करेंगे और आज हमे जिपान पाकिस्तान से आगे है तो जब यहां पर रात को आठ बच से आना यानि जिस टाइम के आस पास में व्लॉग अपलोड करती हूं तो जपान में बारा बज़ रहे होते हैं तो मैं जब हम लोग इफितार करके फ्री होते हैं सब कुछ करकर आके उसके बाद फिर मैं ख्री करने तो टाइम का टाइम हो जदे देश में अबनारा 保 Gang चौह करके बार बार भार और बार करें तो रहुदा लिए पलसे को यह तो पटा होुदी कर यह भेरन में तो इस फूम बार बार चांज 4 प्लोड कर लो सैंक बॉ जो मैंने काम जैने हो कि दूरों करना हुते हैं कि यो लोगस मेरा का है एक गो रीकेश स्मार में लेजी पे Warum है तो आज मैं टाइम से उठ गई थी वैसे तो यहां भी मेरी यही टूटीन है कि मैं लेट उटती हूँ लेकिन आज मैं टाइम से उट गई थी और अभी मैं रेड़ी शेड़ी हो गई हूँ और मैं भबी को बचों को बोली थी कि आप लोग भी देखे तो इसी वीडियो बना लेते हैं और अभी मैं आपको बाहर जाके फूल आउट फिट दिखाती हूँ कि मैंने क्या पहना हुआ है तो हम लोग को किसी काम से जाना था तो वहां जा रही है मैं सुचा आज आप लोगो बहुत प्यारा मौसम था देखने में भी आपको पता चल रहा होगा तो मैं सुचा थोड़ा सा आपको जबान दिख क्लाउड भी आए हुए थे आज और हवा भी चल रही थी इतनी रंडी हुआ थी कि और टांगों में गुसरी थी लेकिन वैसे यहां पर स्प्रिंग और समर सीजन ही आ गया है बस यह कुछ दिन में बारिशों के वैसे थोड़ी यहां ठंड हुई हुई थी आज यहां में अधर बच्ट के पांच मिनट के गरीब जो है न तो वह रोजा खुल जाता है यह मैं आपको मतलब एक्जैक्ट नहीं बता रही हूं यह नि मुझे तो भाही बता रहता है ना कि रोजा खुल गया है लिकिन मैं आपको बसे साहाब बता रहे हुए कि चार इतना तो मुझे तो चार बच के दस मिजट के गरीब भू रोजा भेगों तो आप झालए चान वाज ही पर आनु है पकिस्तान में युद्धान की रूज़े में यहनटों को कि Ella हम पहुँंच हो ईक्ति थे कि महाँ हैं यह सी जीज दिखा दें वो दिखा दें तो वो दिखा देती है और यह ड्रेस मैंने लाइम लाइट से लिया था और जब मैंने कोड पहना यह मैंने अलमास से लिया था आप लोगों को यादी होगा जब मैंने यह ड्रेस दिखाया था और बाकी पता नहीं मैंने आप लोगों को दिखाया या नहीं तो फिर हम एक स्कूल में आया थे स्कूल का विजिट करना था और पता करना था तो उसके बाद अब हम घर वापिस आएगे याप इतने गुलूलू से बच्चे थे थे प्यारे प्यारे से कोब मोसम नहीं सूट करता है इंको चीज़ें नहीं सूट करती हैं तो जब इदर आते हैं लिस से हो गया आते हैं वापिस तो अब फिर हम लोग वहां से वापसी भाई ने हमें ग्रोस्री स्टोर उतार रहा था जो कि हमारे घर के बल्कुल सामने है तो ग्रोस्री करके भिर हम लोग जाएंगी अब घर वापस और क्योंकि एफ़तार बिनाना होता है तो आजकल बस यह जो रहा है अग्यों इस टाइम पर जपाना है कि हम लोग को बाहर को बहुमने की आने-जाने कि इतनी फिकर कि भाई ने आना होता है कि अगर आया तो उनलों को भी लगना चाहिए कि कोई घर से आया है और हमेज़ आना गर की इफ्तारियां मिल रहे हैं कि जब तक हम लोग यहां पर नहीं थे तब तक तो वह बाहर की ही कर रहे हैं तो यहां मैं डंपलिंग्स देख रही थी लेकिन मु और यहां पे हम लोग को लेना थे फ्रोसें फ्राइज और साथ में पिर्टाटो वैजिस भी लेनी क्यूंकर मैं दिल का रहा था कि आच प्राइज भी खाएं तो मैंने को उस टाइम पे रमजान में मतलब आपकी इतनी हम्बत ही नहीं होती रोजे के अंदर कि आप कर लो औ लोग बनाई लेते हैं लेकिं जो जिसका में असानी हो सकती है वो तो बंदा असानी ले ना और यहां पर आप लोग ने देखा होगा मैं बहुत डिटेल्ड व्लॉग जो है ना वो कैप्चर करती हूं ताकि आप लोग मेरे साथ-साथ बाकी भी चीजें जो आना वो देख रह करते हैं वहां की चीजे क्या हैं कैसी हैं तो इसलिए फिर मैं हर चीज जो है ना वो कैप्चर करती रहती हूं ताकि आप तो भी देखते रहा हूं और यह मुझे इंकी ट्रॉली का आइडिया बहुत मज़े का अराम से आपके बच्चे भी जो आना वो ग्रोसरी आप करने जाएं तो आपको तंग नहीं करते हैं पाकिस्तान में अभी तक मतलब जहां मैं जाती हूं हम मैंने तो नहीं अभी तक लोहर में ऐसी ट्रॉलीज देखी हैं आप लोग बिताएगा इफ आम रॉंग क्योंके जरूरी नहीं है कि हर चीज यह आपको हर जगा की पता हो तो मै लॉंबा ने भी उनको जो ना वो दूसरी वाली जो है उसके अबर बच्चे खड़े हो सकते हैं और इसके अंदर बैठ सकते हैं चोटे बच्चे हैं जैसे अब दूल्दा है तो फात्मा अब इसमें पूरी नहीं थी पहले वह भी कोशिश करी थी कि मैं भी बैठ जो लेकर यहां से हम लोगों ने ली कैचप और साथ में यह ले लेंगे अब टोट्या रैप और क्योंके मेरा दिल कर रहा था कि मैं रैप बना हूं तो वह भी मैं आप लोग के साथ इसी व्लॉग में शेयर करूंगी क्योंके यह दो दिन का व्लॉग है ना क्योंके कल मैं अपलोड जूस और आइस क्रीम नहीं देते हैं उसकी यही वज़ा होती है कि यह जब भी खाते हैं तो इनका स्टमक डिस्टरब हो जाता है तो फिर इसलिए हम देते हैं तो यहां पर आगे उनको पता होता है कि भाई हमे अज़ादी है इन चीज़ों के लिए अब और यह देखें य कि मिवाम मुझे बॉल रहू होती है कि मिवाम आ पर आपने लिए नहीं ले लमागों । उसके लिए नो है नो पाकिस देखेंशन से बिखाती है कि अब यहां बनाने वली थे लैप तो घर आके मैंने किया चेंज, चेंज करने के बाद मैं फिर नीचे गई, अब किचन में आ गई है शामल, तो अभी मैं बनाने वाली थी चिकन टोटिया रैप्स, तो मैंने सोच आप लों के साथ शेयर कर देती हूँ, जल्दी जल्दी से मैं बहुत ही असान और अपनी वे मे मेरी ना साथ चिकन की मैंनेशन सेम ही होती है, उसकी वज़ा यह है कि मैंने साथ से हर चीज को बनाना होता है, मैं बहुत रेसिपी फोलो नहीं करती है, मुझे ऐसा लग रहा है जिस चीज में कोई चीज डिल सकती है, या यह चीज सही होगा तो मैं आड़ कर देती हूँ, मैंने सेम मसाले डाले हैं, तिका, तंदूरी जो भी आपकी घर में पढ़ा है, अग मेरे पास तो यह भी मसाले डाना पढ़े हो अगर तंदूरी मसाला या सी, तो मैं सीख कबाब मसाला डाल देती हूँ, जो भी पतलब आपके पास मसाला पढ़ा होना तो आप डाल सकते हो तो मैं इसलिए कहती हूँ कुकिंग का ना there is no rule ना कोई इसका formula है बस आपको जैसे अच्छा लग रहा ना आपने वैसे ही करी जाना है और बस थोड़ा सापने ये धिहान रखना होता है कि नमक में बहुत extra ना हो जाए तेज या बहुत कम ना हो क्योंकि टेस्ट उसी से निकलना होता है तो बस मैं इसकी बनाई करूंगी थोड़ी दे फिर हम इसको थोड़ा कुक कर लेंगे सारी चीज़ें मैंने इसके अंदर आड़ कर ली थी तो इसको मैंने दम पे थोड़ी दे 10-15 मिनट पकाया तो ये बड़े अच्छे से गल गया था अब हमने इसको रखते नहीं साइड पर ठंडा करने के लिए तो जब इस्तार होगी कि मैंने पहले ये दो तीन गहंटे पहले बनाके रख लिया था ताकि बाद मुझे सिर्फ टोटिया को फिल करना पड़े और हम उसको रेड़ी कर ले और यहां पर भाबी फ्रूट चार्ट के लिए चीजे मुझे दे रही थी और अम्यों का सही है ना आराम से साइड बे बैठती है और कट कट करके दे जाती है और है यहां पर अब क्या हम लोग टोटिया लेकर आए थे इसको मैंने वह सेका लगवा लिगा और बहुत से लोग नहीं नहीं मेरे चैनल के साथ जूर रहे हैं मुझे सब्सक्राइब कर रहे हैं और कुछ लोग सब्सक्राइब किया बगार ही आन्दे हो सिर्फ वीडियो वे दे हैं तो चैनल आन्दे है की गाले थाड़ी यूट्यूब चे सब्सक्राइब था बटर नहीं आंदा मैंनों दसो मैं आंके सब्सक्राइब कर देनी है तो बस मजा करी थी मैं आप लोगों की मरजी है देखो कोई जोर जबरदसी नहीं होती मैं बस वीडियो में शुगर लगा रही ह dewती हूँ क्योंकि मुझे पता है जो मेरे लोग है जिन्हों ने मुझसे प्यार करना है या जिन्नहोंने सब्सक्राइब करना है उन्हों हरे लोगी बटर के चाईट जाओंगी अपने काम करने के लिए और मैं आप भी आप मेरे साथ पानी में उसको मैंने बिगो के रख दिया था ताकि उसकी कड़वाहट सारी खतम हो जा तो मैंने थोड़ा थोड़ा प्याज एड़ किया और इसके अंदर मैंने सोस जो एड़ की थी ना वो थी चिली मायो पता नहीं मैं भूल गई यह भी आप लोगों को मैं निका देती हू मैं जड़ा को केचप लिए और मस्टरडं रिवाटानी थी ना शुभार मनम रोगए रख तो पहले मैंने थी लगए यह पता लगए उसका केमे भी तेमनाने था तर हुम यह पर छेली मैंने सोसि ना सब्सें बच्चे देखो दरा मेरे पास बैठे हुए और भापी कहलें थी कि अब भूपो ने कैमरा लगाया आगे से ना गुजरो मैंने कोई बात नी कुछ करने तो आप पर नी बच्चे भी आपने कार भी आपना सब कुछ टेंशन नी लेनी आपने मेरे लोग ऐसे रहिएं कि जो इन चीजों कामेंट करेंगे कि आप लों को मेरे ये यहीं अंदास तो पसंद है कि मेरे बहुत रोव विडियो लिए विदिए तो आप लों को यहीं कूछ पसंद है तो यह देखें यहन पर लिकहाओ है। पसंद देना तो वह कह रही थी कि टूथपिक मैं लगाओंगी मैंने का चलो ठीक है बैड जो तुम भी अब मैं बनाने लगी हूं बच्छों के लिए तो बच्छों के लिए मैंने कोई सोस एक्स्ट्राइड नी की सिरफ कैचप था कि इनको मिर्च शिट चना लगे और यह ख तो हम लोग ना मेरे ज़से पहले बिताया था कि दही बहले और फूट चार्ट रैसी से बिनाते हैं लेकिन जो भी यह वाली चीज होती है ना कुछ फ्राइड हो गया या कुछ इस तरह की स्पेशल जी हम एक ही बनाते हैं ताकि उसी से प्रॉपरली पेड भर के खाया खायब हो वह बाबी को मिल रहा तो पर अब आप मुझे ना ऐसे मज़ा नहीं आता है चाय पकती नहीं है या या यहां पर तो मैंने का मुझे ना कुछ भी देदे मैं जानने के लिए कोई चमचा देदो फिर उनने मुझे यह यह ज़े दे दी असालन डालने वाला तो अब चैनल पे नए है तो सब्सक्राइब भी कर लो मैं आप लोगों से मिलूंगे कल तब तक अपना ख्याल रखेगा मुझे दूआ में राद रखेगा बस मुझों के साथ बैटेंगे थोड़ा सप्रेश चोड़ा खेलेंगे और आप लोगों से मैं इजाज़त भी चाहूंगी क् कर लौब तक लौँझा मैं अगला दिन मैं आजाना है ठीक है तो यहां पर मैं भाभी लिखाने आई थी देख लो जी यह जबान के नान है अजीब अतरगी से नान रभ में जा रही हूं और भाए ठाटा